Hello and welcome to Synopsis, I am Krishna. इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे Attitude का अगला टॉपिक Function of Attitude। जैसे कि हमने पिछले लेक्चर में देखा था Structure, तो इन दो टॉपिक्स पर जैसे हमने देखा डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं पूछे, लेकिन अप्लाइड क्वेश्चंस कैसे अप्लाई होते हैं, अप्लाइड क्वेश्चंस में इनको कैसे यूज़ करते हैं, वो चीज़ हमने पिछले टॉपिक में समझने की कोशिश की थी। Structure के जो भी स्टैटिक और डायनेमिक एस्पेक्ट्स हैं उनको देखा और कुछ क्वेश्चंस पर हमने उनको अप्लाई करने की कोशिश की। बाकी जो इनके फुल आंसर्स होंगे उनको हम जो भी आंसर बिल्डिंग वाले कोर्स हैं वहाँ इनको देखेंगे वन बाई वन। तो let's start with the next topic, attitude, content, structure and function. Content में मतलब Attitude होता क्या है, टाइप ऑफ Attitude वगैरह पढ़े। Attitude की डेफिनेशन हमने पढ़ी कि Attitude एक पर्सपेक्टिव है, ऐसा नहीं कि हमने कह दिया यार ये इंसान तो बहुत Attitude में रहता है, भाव ही नहीं देती, ठीक। तो Attitude की डेफिनेशन देखी, कैटेगरीज देखी, then इसके बाद हमने Structure देखा। Structure में स्टैटिक, डायनेमिक, स्टैटिक में कॉग्निटिव, अफेक्टिव, दिल दिमाग, सॉरी दिमाग प्लस दिल इक्वल टू बिहेवियरल, ये देखा। Then behavioural component कुछ एग्जांपल देखे, डायनेमिक देखा, स्ट्रेंथ क्या होती है, एक्सेसिबिलिटी एंड एम्बिवेलेंस। इसको अगर आप याद रखना चाहो तो एस ए ए, ठीक है, C A B plus S A A, ये आपका स्टैटिक प्लस डायनेमिक। तो अब हम देखते हैं फंक्शंस ऑफ Attitude। Function क्या होता है? देखो Function की मीनिंग बहुत सारे सब्जेक्ट्स में डिफरेंट होती है। जैसे अगर मैं आपको बता दूं, हालांकि it is not that relevant, फिर भी मैथमेटिक्स में function y equal to f x, x में कुछ चेंज हुए तो y क्या होगा, ये मैथमेटिक्स हुआ। ज्योग्राफी में Function का मतलब आप करते क्या हो, वर्क, ठीक है, Function ऑफ अ विलेज क्या है, ठीक है, इकोनॉमिक Function ये हुआ। इसी तरह से किसी सोशल साइंस में अगर हम देखते हैं, साइकोलॉजी में Function का मतलब आप उससे क्या करना चाहते हो, ठीक है। Function means what it does exactly, आप क्या करते हो इससे, इसका Function. जैसे पंखे का Function है हवा देना। तो people hold some attitude because it helps them to achieve the basic goals. आपके जो बेसिक गोल्स हैं, आपका एम क्या है, क्यों आप Attitude रखना चाहते हो। पहली चीज़ आप सिर्फ नॉलेज रखना चाहते हो, आप दूसरों को दिखाना चाहते हो, आप अपना ईगो डिफेंस करना चाहते हो, व्हाटएवर। तो वही पांच फंक्शंस हैं जिनको हम यहाँ डिस्कस करेंगे। कैट्स एक पर्सन है, ही हैज़ डिफाइंड, या उन्होंने Attitude के बारे में कहा, attitudes are determined by the function they serves. जिस तरह का Function वो सर्व करते हैं उससे हम डिटरमाइन ये करते हैं कि Attitude क्या है, कैसा है, अच्छा है, बुरा है, व्हाटएवर, ठीक है। तो Function देखते हैं पहले, इसको आप याद करने की कोशिश करो। यूटिलिटेरियन या instrumental, knowledge, ego defensive, value expressive and social identity function. तो इस टॉपिक में, इस लेक्चर में हम ये पांच चीज़ें पढ़ने वाले हैं। और जब भी हमारे Attitude चेंज या पर्सपेक्टिव चेंज या फिर परसुएशन, इस तरह के क्वेश्चंस आएंगे, then we'll directly use on attacking these functions. हम अगर इन फंक्शंस को चेंज कर दें तो Attitude चेंज कर दिया। तो जिस तरह से Structure इंपॉर्टेंट है उसी तरह से Function भी इंपॉर्टेंट है। ऑल दो डायरेक्ट क्वेश्चंस नहीं आते हैं, लेकिन आप हमेशा इन चीज़ों का यूज़ कर सकते हो, हमेशा अपने आंसर राइटिंग में या कहीं भी थॉट प्रोसेस में। पहला Function है यूटिलिटेरियन या इंस्ट्रूमेंटल Function।
यूटिलिटेरियन मतलब good of maximum people, this is utilitarian, ठीक है। ये नहीं है हंड्रेड परसेंट लोगों का, P E O P L E, ठीक है, हंड्रेड परसेंट लोगों का भला नहीं है। अगर आपको किसी एक को बंदे को फांसी देकर बाकी लोगों को बचा सको या उनके मन में डर पैदा कर सको, एक बंदे को जेल भेजकर आप बाकियों के मन में लॉ के लिए इज्जत पैदा कर सको, then it is good, it is the function of law, ठीक है। तो लॉ का फंक्शन हुआ। तो यूटिलिटेरियन या इंस्ट्रूमेंटल फंक्शन क्या है? आपका जो एटीट्यूड है वो ड्राइव होता है सेल्फ या कम्युनिटी इंटरेस्ट से। Maximum good for maximum number of people, this is the utilitarianism. जब हम थिंकर्स पढ़ेंगे वहाँ ये चीज़ समझेंगे समझेंगे दोबारा से। तो क्या होता है हमारे साथ, ये चीज़ आप वो भी लिख सकते हो, इस चीज़ को आप वे फॉरवर्ड वगैरह में ये लाइन यूज़ कर सकते हो। आप डेवलप करते हो positive attitudes towards rewarding object. पढ़ना किसे अच्छा लगता है, लेकिन आप पढ़ने लगते हो, आपको पता चलता है कि यार मैं आईएएस बन जाऊंगा तो मेरा रौला होगा, मैं खूब पैसे खा पाऊँगा, ठीक है, और दूसरों को दिखा पाऊँगा कि देखो मैं बिल्कुल, जैसे एक एस डी एम है, सॉरी डी एम है दिल्ली के, हरिद्वार के, तो दिखाते हैं कि देखो मैंने किसे एक बंदे को पाँच रुपये दे दिया लाइक दैट, तो आप दिखा पाओगे मैं सोशल वर्क कर रहा हूँ, ठीक है। तो अगर आपका बुक्स को लेकर पॉजिटिव एटीट्यूड नहीं आए तो यार पढ़ना किसे अच्छा लगता है? कभी जानवरों को चश्मा लगा नहीं देखा, क्यों? हम पढ़ने के लिए नहीं बने हैं। पढ़ना is not a natural function, वो तो हमने सीखा, एक्वायर्ड फंक्शन है। लेकिन क्योंकि हमें पॉजिटिव चीज़ें दिखती हैं, पैसा दिखता है, अल्टीमेटली हमारी लाइफ चलेगी, ठीक है, तो फिर हमें रिवार्डिंग ऑब्जेक्ट लगता है, उसके लिए हमारा पॉजिटिव एटीट्यूड है। Negative attitude towards punishing objects, same opposite आप करके देख लो, इसको अप्लाई कर लो। तो this is very close to concept of instrumental conditioning. Instrumental conditioning में क्या होता है, हम किसी के सामने रिपीटेडली एक ग्रुप ऑफ वर्ड्स यूज़ करते हैं, ए प्लस बी। जैसे मैं कहूँ China is bad, God is great, ठीक है। तो अब देख रहे हो चाइना और बैड, ये दोनों A plus B, God is great, ठीक है, फलाना country is bad, this religion is good, this religion is bad. तो इंस्ट्रूमेंटल कंडीशन में आप क्या करते हो, आप कंडीशनिंग करते हो किसी बंदे को एक चीज़ के साथ हमेशा कुछ एडजेक्टिव लगा के, तो ये उसके बहुत ही क्लोज होता है, ठीक है। हमेशा आप चीज़ों को डेवलप करते हो जो उसकी इंस्ट्रूमेंटल वैल्यू है या यूटिलिटेरियन वैल्यू है। तो ये हुआ पहला फंक्शन, ठीक है। यूटिलिटेरियन मतलब सेल्फ और कम्युनिटी इंटरेस्ट, ठीक है। ये चीज़ आप लिखना चाहिए अगर एग्जाम में पूछ ले तो। इससे आप सोच सकते हो किसी को अगर आप एटीट्यूड चेंज करना है तो आप बताओगे उसको कि भैया अगर तुमने इतना बलिदान कर दिया, देखो ये हो जाएगा। जैसे केजरीवाल साहब ने अन्ना हजारे का बलिदान कर दिया, ठीक है, आपके जो पीएम है उन्होंने बहुत सारे आ, बहुत सारे सीएम्स का बलिदान कर दिया, तो इस तरह से तो ये आपको सिखाना पड़ेगा। <clears throat> देन इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है, नेक्स्ट फंक्शन है, that is knowledge function.
आप एटीट्यूड रखते हो, attitudes are determined by the function they serve, ठीक है, because it helps them to achieve basic goal. अब किसी का बेसिक गोल ही है कि मुझे नॉलेज एक्वायर करनी है। अगर हम यहाँ पिछले लेक्चर में वापस जाएं, यहाँ हमने क्या कहा था, कॉग्निटिव कंपोनेंट, ठीक है, नॉलेज या लॉजिकल कंपोनेंट था, अवेलेबल इन्फॉर्मेशन के बेस पर हम ओपिनियन फॉर्म करते हैं। तो किसी का अल्टीमेट एम ही हो कि मुझे बस नॉलेज गेन करनी है, तो नॉलेज गेन करना भी एक Function है। तो this is known as knowledge function. Attitude is needed to attain some degree of meaningful, stable, clear and organized view. और ये आपको एक फ्रेम ऑफ रेफरेंस देता है, सोचने की पावर देता है, आप कैसे दो चीज़ों को कंपेयर कर सकते हो, जज कर सकते हो, ताकि दूसरा आपको बेवकूफ़ बना के ना चला जाए। तो this is knowledge function, you just want to acquire knowledge. Then इसके बाद जो अगला टॉपिक है, अगला जो इसका Function है, function of attitude, that is ego defensive function. नाम से ही पता चल रहा है आप ईगो डिफेंस, ईगो का डिफेंस करना चाहते हो। Means we try to justify those actions जो हमें गिल्टी फील कराते हैं। तो आप क्या करोगे, people tend to use attitudes to protect their ego, generally resulting in negative attitude, ठीक है। आप ये काम तब करते हो जब आपको पता है कि आप गलत हो, लेकिन आपने ईगो डिफेंस करने के लिए आपने गलत नॉलेज या गलत फैक्ट दे के अपनी बात को जस्टिफाई कर दिया, ठीक है। तो एटीट्यूड आपको क्या इमोशनल कॉन्फ्लिक्ट से या फिर आपकी सेल्फ एस्टीम को दूसरे के सामने आप, ठीक है, आपको भले ही अपने मन में पता है कि यार मैं गलत कर रहा हूँ, लेकिन आप सेल्फ एस्टीम अपनी बनाए रखते हो। जैसे आपने टीवी पर जो डिबेट्स देखी होंगी, ठीक है, एक बहुत ही चैनल है, न्यूज़ चैनल बहुत ही पॉपुलर, इनफैक्ट सभी न्यूज़ चैनल एक ही काम कर रहे हैं। तो वहाँ पर जो आते हैं डिबेट करने, वो अपनी सेल्फ एस्टीम बचा के रखते हैं, क्योंकि उन्होंने कुछ ऐसे Function डेवलप किए हों कि ईगो डिफेंस उनका करते हैं, ठीक है। We are more likely to use this function when we are in frustration और इन ट्रबल। जब हम फ्रस्ट्रेट होते हैं या हम किसी परेशानी में होते हैं तब हम इस चीज़ को यूज़ करते हैं। मेथड इसके क्या होते हैं, ये मेथड वन वर्ड है लेकिन इनका मीनिंग बहुत ही डीप है। डिनाइल, आपसे किसी ने कोई बात कही और आपने सीधे डिनाई कर दिया कि नहीं यार तुम तो बेवकूफ़ हो। डिनाइल मतलब दूसरे को टोटली रिजेक्ट कर देना, ठीक है, इसे कहते हैं डिनाइल। रिप्रेशन मतलब दूसरे की बात दबा देना, कि उसने कुछ कहना चाहा था लेकिन आपने अपनी बात इतने ज़ोर से कही कि दूसरे की बात किसी ने ध्यान ही नहीं दी, ठीक है, mild form of denial. Then projection. Projection क्या होता है, आप ये प्रोजेक्शन डायग्राम जब हम बनाते हैं तो एक इमेज के ऊपर हम दूसरी इमेज प्रोजेक्ट करते हैं, ठीक। तो प्रोजेक्शन में आपने क्या किया, किसी ने अपना व्यू दिया लेकिन आपने अपना व्यू प्रेजेंट किया, दूसरे के ऊपर प्रोजेक्ट कर दिया, तो दूसरे का व्यू धुल गया। रिप्रेशन में तो आपने माइल्ड कर दिया, वन टू परसेंट रह ही सकता है, प्रोजेक्शन में आपने प्रोजेक्ट कर दिया अपना व्यू कि yes I am hundred percent true, ठीक है, दूसरे का व्यू आया ही नहीं। डिनाइल में तो आपने गलत प्रूव किया, रिप्रेशन में उसको गलत प्रूव नहीं किया, बस उसकी बात छुपा दी और प्रोजेक्शन में पूरी तरह से अपनी बात को आगे बढ़ाया। Then rationalisation, आप देखते होंगे जो, अ, टीवी पर जो डिबेट होती हैं वहाँ पर लोग रैशनल व्यूज़ देते हैं कि यार हम इस चुनाव में इसलिए हार गए लेकिन उस चुनाव में तो तुम भी हारे थे, हम यहाँ जीत गए लेकिन हम, अ, मोरल बैटल हार गए, तुम जीत गए लेकिन मोरल बैटल हार गए, लाइक that. Then अगला Function है वैल्यू एक्सप्रेसिव Function और अगला है सोशल आइडेंटिटी Function। ये थोड़े से, अ, सिमिलर लगते हैं बट हैं डिफरेंट। वैल्यू एक्सप्रेसिव Function क्या है, हम वैल्यूज़ एक्सप्रेस करना चाहते हैं। People develop dominant values over time. हम विद टाइम कुछ ऐसी वैल्यूज़ डेवलप कर, कर लेते हैं, those are not always obvious या सिंपल। सपोज मेरे मन में कोई ऐसी वैल्यू है कि मैं दूसरे को हेल्प करना चाहता हूँ, ठीक है, then it is value expressive Function। तो Attitude की हेल्प से हम अपनी इमेज क्रिएट करते हैं किसी दूसरे बंदे के माइंड में, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं किसी की हेल्प करने लगूँ या मैं पढ़ाने लगूँ फ्री में या whatever I want to do, मुझे कुछ ऐसा काम करना पड़ेगा कि जो वैल्यूज़ दूसरे के लिए ऑब्वियस नहीं है या सिंपल नहीं है, वो मैं उसको दिखा पाऊँ कि देखो मेरे अंदर ये वैल्यूज़ तुम्हारे अंदर हैं नहीं ना, तो तुम बीसी हो। तो जो ये Attitude है this may be formed by direct experience या फिर ऑब्जर्वेशन से, इन चीज़ों से ये Attitude फॉर्म होते हैं। Then, uh, another function of attitude is social identity function। तो वैल्यू एक्सप्रेसिव में आप सिर्फ अपनी वैल्यूज़ एक्सप्रेस कर रहे हो, सोशल आइडेंटिटी में आप अपनी एक आइडेंटिटी बनाना चाह रहे हो दुनिया में, ठीक है। तो Attitude क्या है, passing information about self to others. बहुत ही माइल्ड डिफरेंस है, ऑलमोस्ट सेम है लेकिन चीज़ें अलग हैं, ठीक है। तो हम अपना एक सोशल आइडेंटिटी Function बना सकते हैं। यहाँ पर आपको क्या अपनी पहचान बनानी है, यहाँ आपको बस वैल्यूज़ बतानी है, ठीक। जैसे हेल्पिंग द पुअर, मैं दूसरों की हेल्प कर रहा हूँ, तो that is social identity function। तो अब जो ये फंक्शंस हैं इसमें से लास्ट के दो तो not as such important, but ego defensive, knowledge function and utilitarian, ये और स्पेशली फर्स्ट टू, ये आपके बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाले हैं जब भी आपका ये टॉपिक आएंगे, Moral and Political Attitude में आएंगे, ठीक है, Social Influence and Persuasion में आएंगे, जहाँ भी इस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाएँ कि, uh, how do explain existence of this contrasting attitude, ये वाले क्वेश्चन, या फिर आपको ऐसे क्वेश्चंस पूछ ले, कोई भी किसी भी टाइप के क्वेश्चन पूछे, या how could social influence and persuasion contribute success of this, ठीक है। तो परसुएशन के लिए आपको नॉलेज Function पर या यूटिलिटेरियन Function पर अटैक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, सोशल इन्फ्लुएंस के लिए भी लाइक दैट। यहाँ पर आपको अनडिजायरेबल, अनडिजायरेबल वैल्यूज़ को चेंज करने के लिए, यंग पीपल आना नहीं चाह रहे हैं तो इनको मोटिवेट करने के लिए, तो आप ये देखोगे जो भी क्वेश्चंस पूछे हैं ना Attitude वाले टॉपिक से, मोस्टली अप्लाइड क्वेश्चंस पूछे हैं। ऑल्दो आपको ये लगे कि ये स्टैटिक चीज़ है, इससे कभी क्वेश्चन नहीं पूछा, लेकिन इनके अप्लाइड पार्ट हमेशा पूछ रहा है and you should know about them, ठीक है। तो इन क्वेश्चंस को हम मेंस आंसर बिल्डिंग और GS4 का जो अप्लाइड पार्ट है वहाँ डिस्कस करेंगे। तो, uh, this is, uh, about Synopsis IAS। तो this is part of special courses and general studies, ठीक है। तो If you like the lecture, considering, uh, helping us और सब्सक्राइबिंग अस। जो भी कोर्स फी है that is very genuine, very minimal. जितनी हेल्प, uh, uh, हम लोग आपकी करते हैं, you can, uh, do small favour for us. And G S mains and combo इसका ये पार्ट है। अपार्ट फ्रॉम दैट एक स्टैंड अलोन कोर्स है ही, ठीक है। Course fee is not much. Synopsis की जो फ़ी है दैट वी हैव डिसाइडेड कि मार्केट में सबसे कम रहेगी and most genuine will be there. जो भी आपके, uh, फीडबैक हो, positive negative, you can mail us और डायरेक्टली, uh, टेल अस, व्हाट्सएप पर भेज सकते हो या फिर कमेंट सेक्शन में। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक ध्यान रखिए और पढ़ते रहिए।